इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं एक मार्च दो हजार बाईस विश्वास की घोष्णा मैं घोष्णा करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं अपने जीवन पर इस्वर के अविश्वस्नी आशिरवात की घोष्णा करता हूँ मैं इस्वर की दयालूता का एक विश्वोट देखता हूँ अचानक व्यापपृद्धी मैं इस्वर के अनग्रह की महानता का अनभव करता हूँ यह मुझे उस तर्तक ले जाता है जितना मैंने कभी सपना देखा था यह मेरी घोष्णा है दिव्य स्वास्त की स्विकारोगती मैं चमतकारी समता से सूर्थिबान उर्जाबान हूँ मैं इस्वर की परयाप्तता में परयाप्त हूँ और दिव्य जीवन से धन्य हूँ जो बिमारी और रोक पर विजै प्राट करता है मैं लगातार स्वास्थ और ताकत में रता हूँ धन्य है इश्वर आमेन मैं जैसा कहूंगा मुझे इश्वर के नाम पर वही मिलेगा मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशित हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर कुप्रिय हूँ, मैं ईश्वर और मानोजाति का कृपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ, ना कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मुझे अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमिन पर लगाया गया है, मेरे प्रभु के दरबार में मैं तार के पेड की तरह पनकता हूँ, मैं हर मौसन में प्रच कभी नहीं मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एशु के नाम पर करता हूं संपन हो जाता हूं एशु के नाम में चीजें हमेशा मेरे लिए काम कर रही है मैं मसी एशु में हर आध्यात्मिक आशिरवास्विकार करता हूं एशु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूं मैं मेरी आत्मा हूं मेरी आत्मा और मेरा अंतरमन एक भौति शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को आग्या देती है मेरा अंतरमन सुनता है पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पारण करता है इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में स्पष्ट और व्यक्त है मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ मसी के मनोभाव की तरह परिपूर्ण हो जा और मैं तुम्हें ईश्वर के शब्द द्वारा संरेखित करने के आग्या देता हूं। मैं अपने कांडरा अर्था सनायू और नसों के लिए जीवन बोलता हूं। मैं अपनी मान स्पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूं। मैं अपने दिल से बड़ी जीवन शक् बात कहता हूं मैं सामानी वेंटिलेशन अर्थात वायू संचार और छिड़काव अनुपात बना रखने के लिए अपने फेफणों और उतकों से बात करता हूं मैं अपनी किड्नी को परिपूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़ी जोड और उपास्ती संरेखित मजबूत और दिड़ है मेरी उंगलियां उतकृष्ट रूप से कारी करती है मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान इस्टतम काम करते हैं मेरी तचा एक नए जन्मे बच्चे और ईश्वर की सुन्दरता के समान चिक अने कोश में व्रिध्य जारी करता हूं मेरे दाथ मसूडे जवा बंद और तंत्री का और रत्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस में है और अपने कार को सामाने रूप से निश्पादित कर रहा है मेरा पाचन तंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने अवसोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चया पचय अप्सिष्ट उत्पाद नेमेत रूप से उस सर्जित होते हैं मेरी प्रजनन प्रणाली परियाप्त मा प्रण करती है मेरे शरीर का हर एक अंग हर एक कोसी का ठीक उसी तरह कार्य करता है जिस तरह से सुरी करने करने के लिए dissoci के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरुपता कुरुपता हूँ मेरा पूरा मानोश शरी रचना विज्ञान और शरी क्रिया विज्ञान मसी येशु में परिपूर्ण है हालेलुया आमेन मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ पिताई शर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ